आज का टॉपिक है फर्मी डिराक सांख्यिकी। फर्मी डिराक सांख्यिकी की मूल अभिकल्पनाएँ इस प्रकार हैं। नंबर वन, यह सांख्यिकी ऐसे निकायों के लिए प्रयुक्त होती है जिनमें कण सर्वसम व अप्रभेद्य होते हैं एवं इनकी स्पिन विषम अर्ध पूर्णांक होती है। कण सर्वसम और अप्रभेद्य हैं, यानी आइडेंटिकल और इनडिस्टिंग्विशेबल हैं। सर्वसम का मतलब है कण एक समान है और अप्रभेद्य का मतलब है कि कण इस प्रकार के हैं कि उनमें विभेद नहीं किया जा सकता। साथ ही इनकी स्पिन विषम अर्ध पूर्णांक होती है, यानी स्पिन एस का मान है एक बटे दो, तीन बटे दो, पाँच बटे दो, इस तरह से। यानी हम एक बटे दो में गुणा कर रहे हैं एक तीन पाँच, यानी विषम संख्या से। तो यदि स्पिन एस विषम अर्ध पूर्णांक है, एक बटे दो, तीन बटे दो, पाँच बटे दो, इस तरह से है, तो ऐसे कणों के लिए फर्मी डिराक सांख्यिकी लागू होगी। ये कण फर्मियन कहलाते हैं और ये फर्मी डिराक सांख्यिकी का पालन करते हैं। इनके उदाहरण हैं इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन आदि। फोटॉन नहीं है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन आदि। फोटॉन का स्पिन तो एक होता है और वो बोसॉन है, बोस आइंस्टीन सांख्यिकी का पालन करता है। तो उदाहरण इसमें सही कर लें, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन आदि। नंबर दो, क्योंकि अब कण अप्रभेद्य हैं, विभेद नहीं किया जा सकता है, इनडिस्टिंग्विशेबल हैं, तो कण अप्रभेद्य होने के कारण कला कोष्ठिकाओं में दो कणों के परस्पर बदलने से नई सूक्ष्म अवस्था प्राप्त नहीं होती है। नंबर तीन, कला आकाश में कला कोष्ठिका का न्यूनतम आयतन एच क्यूब होता है, जो कि नियत है, एच प्लांक नियतांक है। अतः कला कोष्ठिकाओं की संख्या निश्चित होती है, क्योंकि कला कोष्ठिका का न्यूनतम आयतन नियत है, एच क्यूब है जो नियत है, इसलिए कला कोष्ठिकाओं की संख्या भी नियत रहती है। नंबर चार, ये कण पाउली के अपवर्जन नियम का पालन करते हैं, जिसके अनुसार एक कला कोष्ठिका में यानी एक सूक्ष्म अवस्था में कणों की संख्या पर प्रतिबंध है। अब एक कला कोष्ठिका में कणों की अधिकतम संख्या एक ही हो सकती है। पाउली के अपवर्जन नियम के अनुसार एक ऊर्जा स्तर में अधिकतम एक कण ही रह सकता है। तो एक ऊर्जा स्तर में या तो जीरो कण रहेगा या एक कण रहेगा, एक से अधिक कण नहीं रह सकते हैं। अब हम वितरण नियम ज्ञात करेंगे फर्मी डिराक सांख्यिकी के लिए। एन सर्वसम व अप्रभेद्य कणों जिनकी स्पिन विषम अर्ध पूर्णांक हो का एक निकाय लेते हैं, जैसे किसी धातु में मुक्त इलेक्ट्रॉनों का समूह। इलेक्ट्रॉनों के लिए स्पिन एस एक बटे दो होता है। तो धातु में यदि मुक्त इलेक्ट्रॉनों का समूह है, बहुत सारे मुक्त इलेक्ट्रॉन हैं, तो हम मान लें कि एन सर्वसम और अप्रभेद्य कण है, जैसे कि इलेक्ट्रॉन। तो एन सर्वसम और अप्रभेद्य कण ले रहे हैं जिनकी स्पिन विषम अर्ध पूर्णांक हो, स्पिन एक बटे दो हो, तीन बटे दो हो या पाँच बटे दो हो, इस प्रकार के कण हम ले रहे हैं। कैपिटल एन कुल कण ले रहे हैं। इन कणों को कला कोष्ठिकाओं में यानी ऊर्जा अवस्थाओं में इस प्रकार वितरित करते हैं कि पहली कोष्ठिका में कणों की संख्या एन वन है और इनकी ऊर्जा ई वन है। दूसरी कोष्ठिका में कणों की संख्या एन टू है, वह इनकी ऊर्जा ई टू है एवं इसी प्रकार अन्य कोष्ठिकाओं में। सामान्य रूप से आईवीं कोष्ठिका में कणों की संख्या एन आई है और इनकी ऊर्जा ई आई है। साथ ही मान लेते हैं कि ई आई ऊर्जा के जी आई ऊर्जा स्तर हैं, अर्थात अपभ्रष्टता जी आई है। ई वन ऊर्जा के जी वन ऊर्जा स्तर मानते हैं, ई टू ऊर्जा के जी टू, ई थ्री के जी थ्री और इसी प्रकार ई आई ऊर्जा के जी आई ऊर्जा स्तर हैं। तो एक ही ऊर्जा के यदि एक से अधिक ऊर्जा स्तर होते हैं तो इसे हम अपभ्रष्टता कह, कहते हैं, डीजनरेसी। जैसे ई आई ऊर्जा के जी आई ऊर्जा स्तर हैं तो ई आई ऊर्जा के लिए अपभ्रष्टता डीजनरेसी है जी आई। क्योंकि ये कण पाउली के अपवर्जन नियम का पालन करते हैं, अतः एक ऊर्जा स्तर में अधिकतम एक कण ही रह सकता है, अर्थात ई आई ऊर्जा की जो आईवीं ऊर्जा अवस्था है इसमें जी आई स्तर हैं। इन जी आई स्तरों में से एन आई स्तर एन आई कणों द्वारा भरे होंगे, क्योंकि एक स्तर में एक ही कण रह सकता है। इसलिए यदि जी आई स्तर हैं और एन आई कण हैं तो इन जी आई स्तरों में से एन आई स्तर तो एन आई कणों से भरे हुए हैं, शेष स्तर जो बचेंगे वो होंगे जी आई माइनस एन आई।
एवं शेष G I minus N I स्तर रिक्त होंगे। हमें इस प्रकार के वितरण में से सर्वाधिक प्रसंभाव्य वितरण ज्ञात करना है। हम साम्य अवस्था की शर्त ज्ञात करना चाह रहे हैं। साम्य अवस्था सर्वाधिक प्रसंभाव्य अवस्था है जिसकी प्रायिकता सबसे अधिक है। तो हम सर्वाधिक प्रसंभाव्य वितरण ज्ञात करना चाहते हैं। इस स्थूल अवस्था की ऊष्मागतिक प्रायिकता यानी इस स्थूल अवस्था के संगत सूक्ष्म अवस्थाओं की संख्या ये इस सूत्र से दी जाएगी। ऊष्मागतिक प्रायिकता W जो सूक्ष्म अवस्थाओं की संख्या के बराबर है, ये इसके लिए फार्मूला है। W बराबर होगा pi I factorial G I upon factorial N I into factorial G I minus N I. यहाँ संकेत पाई आई विभिन्न पदों के गुणा को व्यक्त करता है। जिस तरह से समेशन आई समेशन विभिन्न पदों के जोड़ को व्यक्त करता है, तो यहाँ पर यह संकेत पाई आई विभिन्न पदों के गुणा को व्यक्त करता है। आई का मान वन रखेंगे तो हमें पहला पद मिलेगा जो होगा factorial G one upon factorial N one into factorial G one minus N one. इसी तरह से आई बराबर टू रखने पर दूसरा पद मिलेगा factorial G two upon factorial N two into factorial G two minus N two. इसी तरह से आई बराबर तीन चार पाँच रखते चले जाएं, विभिन्न पद मिलेंगे और इन सब का गुणा इसको हमने लिखा है पाई आई संकेत के द्वारा। तो ऊष्मागतिक प्रायिकता W बराबर है pi I factorial G I upon factorial N I into factorial G I minus N I. यहाँ ध्यान दें कि आईवें ऊर्जा अवस्था के लिए आईवीं ऊर्जा अवस्था ई आई ऊर्जा की है जिसमें एन आई कण है और ये जी आई ऊर्जा स्तरों में विभाजित हैं और जी आई स्तर इनमें एन आई कणों को विभाजित करना है और एक स्तर में एक ही कण रह सकता है अधिकतम। तो जी आई स्तरों में से एन आई स्तर तो भरे हुए हैं एन आई कणों के द्वारा, जी आई स्तरों में से एन आई स्तर एन आई कणों द्वारा भरे हैं और शेष स्तर जो खाली हैं वो होंगे G I minus N I. तो यहाँ ध्यान दें कि नीचे हम फैक्टोरियल ले रहे हैं हर में, पहला है फैक्टोरियल एन आई, कुल मिला के एन आई ही कण है उनका फैक्टोरियल है। ये एन आई कण एन आई ऊर्जा स्तरों में ही भरे होंगे, हर स्तर में एक कण, परंतु ऊर्जा स्तर हैं जी आई, तो जो खाली ऊर्जा स्तर होंगे वो होंगे G I minus N I. तो दूसरा फैक्टोरियल नीचे है खाली ऊर्जा स्तरों की संख्या, factorial G I minus N I, और ऊपर अंश में जो फैक्टोरियल है वो बराबर होगा नीचे जो दो फैक्टोरियल आ रहे हैं इन दोनों को जोड़ दें, फैक्टोरियल के अंदर जो राशि है इनको जोड़ दें, यानी N I plus G I minus N I. पहला फैक्टोरियल एन आई का है नीचे, दूसरा फैक्टोरियल जी आई, दूसरा फैक्टोरियल है G I minus N I का। तो एन आई और G I minus N I दोनों को जोड़ दें तो हमें मिलेगा जी आई। तो ऊपर फैक्टोरियल जी आई है। इस तरह से यह ऊष्मागतिक प्रायिकता डब्ल्यू का सूत्र है जिसे हम समीकरण एक से लिख रहे हैं। यह है समीकरण एक। अगले दो समीकरण हैं एन और ई के लिए। एन कणों की कुल संख्या है जो बराबर होगी N one plus N two plus N three, जिसको हम लिख रहे हैं समेशन एन आई से, और ई सभी कणों की कुल ऊर्जा है जो बराबर होगी summation N I E I. N one कण ऐसे हैं जिनमें से हर एक की ऊर्जा ई वन है, तो एन वन कणों की ऊर्जा हो जाएगी एन वन ई वन। इसी तरह से एन टू कण ऐसे हैं जिनमें से हर एक की ऊर्जा ई टू है, तो एन टू कणों की ऊर्जा हो जाएगी N two E two and so on. तो सभी कणों की कुल ऊर्जा कैपिटल ई बराबर होगी N one E one plus N two E two plus N three E three and so on, और इसी को हमने लिखा है समेशन एन आई ई आई। तो ये दो समीकरण और हैं, एक कैपिटल एन के लिए, दूसरा कैपिटल ई के लिए। इनको हमने लिखा है समीकरण दो और तीन। अब समीकरण एक का लॉग लेने पर, समीकरण एक, यह समीकरण है डब्लू का जो सूत्र है, इसका लॉग लें यानी लॉग डब्लू, और ये लॉग ई बेस पर ले रहे हैं यानी लॉग डब्लू ज्ञात कर रहे हैं ई बेस पर, और इसको लिख रहे हैं L N W. L N W का मतलब है लॉग ई बेस पर डब्लू। तो लॉग डब्लू हमें ज्ञात करना है, समीकरण एक से लॉग लें तो राइट हैंड साइड में है पाई आई, यह पाई आई बदल जाएगा अब समेशन आई में, क्योंकि पाई आई विभिन्न पदों के गुणा को व्यक्त करता है तो जब हम लॉग लेंगे तो log a into B into C बराबर होता है log a plus log B plus log C. तो पाई आई में तो विभिन्न पदों का गुणा है, परंतु जब हम लॉग लेंगे तो यह गुणा की बजाय प्लस हो जाएगा और विभिन्न पदों के जोड़ को हम लिखेंगे समेसन से। तो पाई आई की जगह आ जाएगा समेसन आई। और जब लॉग लेंगे तो ऊपर है फैक्टोरियल जी आई इसका लॉग, तो पहली टर्म आएगी लॉग फैक्टोरियल जी आई और नीचे दो टर्म है, एक फैक्टोरियल एन आई और दूसरी factorial G I minus N I. जब इनका लॉग लेंगे तो ये माइनस साइन के साथ आएगा, minus log factorial N I और minus log factorial G I minus N I. तो इस तरह से समेसन के अंदर ये तीन टर्म हैं, पहली टर्म पॉजिटिव है और अगली दोनों टर्म नेगेटिव हैं। बीच की टर्म है minus log factorial N I, log के बाद बी लिखा है, इसको हटा दें। अब एन आई और जी आई के उच्च मानों के लिए स्टर्लिंग का सूत्र काम में लेते हैं। ये स्टर्लिंग का सूत्र है, लॉग फैक्टोरियल एक्स बराबर है x log x minus x. यह सूत्र काम में लें इन तीनों ही टर्म के लिए। तो लॉग फैक्टोरियल जी आई बराबर होगा G I log G I minus G I. फिर है minus log factorial N I, तो लॉग फैक्टोरियल एन आई का मान होगा N I log N I minus N I. शुरू में क्योंकि माइनस लगा है इसलिए ये चिन्ह बदल जाएंगे। फिर है minus log factorial G I minus N I, यहाँ पर भी स्टर्लिंग का सूत्र काम में लें तो log G I minus N I का फैक्टोरियल ये बराबर होगा G I minus N I into log G I minus N I minus G I minus N I. और शुरू में क्योंकि माइनस लगा है इसलिए ये साइन बदल जाएंगे। अब देखें तो यहाँ एक टर्म है माइनस जी आई, फिर एक टर्म है प्लस एन आई और लास्ट में दो टर्म है G I plus G I minus N I. तो ये चार टर्म कैंसिल हो जाएंगी क्योंकि एक प्लस जी आई है तो एक माइनस जी आई भी है, एक माइनस एन आई है तो एक प्लस एन आई भी है। ये चार टर्म कैंसिल हो गई। जो बाकी की टर्म बची वो हैं G I log G I minus N I log N I minus G I minus N I into log G I minus N I.
अब सर्वाधिक प्रसंभाव्य अवस्था के लिए यानी साम्यावस्था के लिए, साम्यावस्था वो है जिसके लिए कि प्रायिकता सबसे अधिक है, ऊष्मागतिक प्रायिकता डब्लू अधिकतम है, डब्लू अधिकतम है यानी लॉग डब्लू भी अधिकतम है। तो सर्वाधिक प्रसंभाव्य अवस्था के लिए डब्लू और लॉग डब्लू का मान अधिकतम होना चाहिए, यानी लॉग डब्लू का डिफरेंशिएशन जीरो होना चाहिए। डी लॉग डब्लू बराबर होना चाहिए जीरो। डी डिफरेंशिएशन है लॉग डब्लू का। ये लॉग डब्लू का मान अधिकतम होने की शर्त है कि इसका डिफरेंशिएशन जीरो हो। तो हम लिखेंगे डी और फिर लॉग डब्लू का मान रखते हैं ऊपर के समीकरण से। डी के बाद लिखें summation G I log G I minus N I log N I minus G I minus N I into log G I minus N I और इक्वल टू जीरो। अब डिफ्रेंशिएशन करें, डी का मतलब है डिफ्रेंशिएशन, तो पहली टर्म का डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाएगा, जी आई कांस्टेंट है तो log G I, G I log G I ये पूरी टर्म ही कांस्टेंट है, इसका डिफ्रेंशिएशन जीरो है। अगली टर्म का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो माइनस के बाद है N I log N I, इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे फर्स्ट फंक्शन और सेकंड फंक्शन मान के, फर्स्ट फंक्शन एन आई और second function log N I. तो first function N I differentiation of second, log N I का डिफ्रेंशिएशन होगा one upon N I D N I. First function differentiation of second plus second function differentiation of first. तो सेकंड फंक्शन होगा लॉग एन आई और डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट यानी डिफरेंशिएशन ऑफ एन आई होगा डी एन आई, क्योंकि शुरू में माइनस लगा है इसलिए दोनों टर्म के पहले माइनस रहेगा। इसी तरह से हम इस लास्ट टर्म का भी डिफरेंशिएशन कर सकते हैं। फर्स्ट फंक्शन मानेंगे G I minus N I को और सेकंड फंक्शन मानेंगे log G I minus N I को। तो यहाँ भी शुरू में माइनस है, माइनस के अलावा देखें तो फर्स्ट फंक्शन है G I minus N I, differentiation of second करेंगे तो differentiation of log G I minus N I होगा one upon G I minus N I, और जी आई माइनस एन आई का डिफ्रेंशिएशन फिर करना होगा साथ में ही, तो हमें मिलेगा minus D N I. G I तो कांस्टेंट है और माइनस एन आई का differentiation minus D N I, शुरू में क्योंकि माइनस लगा है इसलिए ये टर्म प्लस की हो जाएगी। तो ये तो मिला first function differentiation of second से, और फिर अगली टर्म रहेगी second function differentiation of first. तो माइनस तो शुरू में है ही, सेकंड फंक्शन है log G I minus N I और डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट यानी differentiation of G I minus N I है minus D N I, minus N I का differentiation minus D N I.
तो यह लास्ट टर्म हो जाएगी plus log G I minus N I into D N I और इक्वल टू ज़ीरो। ये G I minus N I upon G I minus N I ये कैंसिल हो जाएंगे, ये टर्म रह जाएगी केवल प्लस डी एन आई। इसी तरह से पहली टर्म में से भी एन आई और एन आई कैंसिल हो जाएगा, ये टर्म रह जाएगी माइनस डी एन आई। तो एक टर्म है माइनस डी एन आई, दूसरी टर्म है प्लस डी एन आई, दोनों एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगी और जो टर्म बचेंगी वो रहेंगी केवल ये दो टर्म, जिनमें से एक ये है लास्ट वाली log G I minus N I D N I और एक ये है minus log N I D N I. इन दोनों में डी एन आई कॉमन ले लें तो बाकी बचेगा log G I minus N I और minus log N I, D N I common है और इक्वल टू ज़ीरो। अब log A minus log B बराबर होगा लॉग ए अपॉन बी, तो ये हो जाएगा ब्रैकेट के अंदर की राशि बराबर होगी log G I minus N I upon N I और इंटू डी एन आई बराबर ज़ीरो। समीकरण दो और तीन का डिफ्रेंशिएशन करें। समीकरण दो और तीन हैं ये समीकरण, इनके मान नियत हैं, कैपिटल एन भी कांस्टेंट है, कैपिटल ई भी कांस्टेंट है। कैपिटल एन कणों की कुल संख्या है जो नियत है और कैपिटल ई कणों की कुल ऊर्जा है जो नियत है, तो इनके डिफरेंशिएशन ज़ीरो होंगे, जिससे हमें दो समीकरण और मिलेंगे। एन बराबर है समेशन एन आई, तो इसका डिफरेंशिएशन करें तो डी एन बराबर होगा समेशन डी एन आई जो बराबर होगा ज़ीरो। और इसी तरह से ई बराबर है summation N I E I, इसका डिफरेंशिएशन करें तो डी ई बराबर होगा summation E I D N I और ये भी ज़ीरो के बराबर होगा। इस तरह से हमें ये दो समीकरण मिलेंगे। डी एन बराबर है डी समेशन एन आई यानी समेशन डी एन आई बराबर ज़ीरो। इसको सही कर लें, ये समेशन एन आई बराबर ज़ीरो नहीं है, ये है समेशन डी एन आई बराबर ज़ीरो। इसी तरह से डी ई बराबर होगा डी और ई का मान है summation N I E I, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये होगा समेशन ई आई और एन आई का डिफरेंशिएशन डी एन आई बराबर ज़ीरो। इनको हम लिख रहे हैं समीकरण पाँच और छः। अब हमारे पास ये तीन समीकरण हैं, चार, पाँच और छः। ये समीकरण चार जो है summation I log G I minus N I upon N I D N I बराबर ज़ीरो। ये समीकरण पाँच जो है समेशन डी एन आई बराबर ज़ीरो, समेशन एन आई बराबर ज़ीरो नहीं है, ये है समेशन डी एन आई बराबर ज़ीरो। और समीकरण छः जो है summation E I D N I बराबर ज़ीरो। इन तीनों समीकरणों को यानी समीकरण चार, पाँच और छः इन तीनों समीकरणों को हम संयुक्त कर सकते हैं अनिर्धारित गुणांकों की लैग्रांजियन विधि का उपयोग करके। तो लैग्रांजियन विधि का उपयोग करेंगे, अनिर्धारित गुणांकों की लैग्रांजियन विधि का उपयोग करेंगे और इन समीकरण चार, पाँच और छः को संयुक्त करेंगे। यह विधि इस तरह से है कि समीकरण पाँच में तो अल्फा से गुणा करके समीकरण चार में से माइनस करें और अगले समीकरण को बीटा से गुणा करके माइनस करें। तो समीकरण पाँच और छः ये हैं, पाँच को अल्फा से गुणा करेंगे, छः को बीटा से गुणा करेंगे। तो समीकरण पाँच हो जाएगा समेसन अल्फ़ा डी एन आई बराबर जीरो और समीकरण छः हो जाएगा summation beta E I D N I बराबर जीरो। और अब इन दोनों को इस समीकरण, चौथे समीकरण से माइनस करना है। तो हमारे पास समेसन तीनों में ही है, समेसन के अंदर डी एन आई भी तीनों में है, तो समेसन लिख लेंगे, डी एन आई तीनों में से कॉमन ले लेंगे। पहली टर्म यहाँ से मिलेगी, डी एन आई के अलावा जो है वो है log G I minus N I upon N I, तो यहाँ पर ये पहली टर्म आ गई log G I minus N I upon N I. फिर हमने माइनस किया है इस समीकरण का अल्फा से गुणा करके, यानी minus summation alpha D N I, तो ये रह गया minus alpha D N I, तो कॉमन था। फिर अगले समीकरण में हमने बीटा से गुणा करके माइनस किया है, यानी माइनस किया है beta E I D N I, तो minus beta E I D N I तो कॉमन था और बराबर जीरो। तो अब हमारे पास संयुक्त करने के बाद, तीनों समीकरणों को संयुक्त करने के बाद ये समीकरण मिला, summation log G I minus N I upon N I minus alpha minus beta E I into D N I बराबर जीरो। क्योंकि प्रत्येक कोष्ठिका में कणों की संख्या में परिवर्तन D N I, N I आईवीं कोष्ठिका में कणों की संख्या है और डी एन आई इसमें परिवर्तन है, ये एक दूसरे पर निर्भर नहीं करता है। अतः आई के प्रत्येक मान के लिए कोष्टक के अंदर की राशि शून्य होनी चाहिए। तो डी एन आई जीरो नहीं होगा और ये आई पर निर्भर नहीं करता है, इसलिए कोष्टक के अंदर की राशि जीरो होनी चाहिए। यानी log G I minus N I upon N I minus alpha minus beta E I बराबर होना चाहिए जीरो, या log G I minus N I upon N I बराबर होगा alpha plus beta E I.
एक्सपोनेंशियल ले लें दोनों तरफ तो e to the power log x बराबर होगा एक्स। तो लेफ्ट हैंड साइड में मिलेगा G I minus N I upon N I और राइट हैंड साइड में मिलेगा e to the power alpha plus beta E I. Left hand side है G I minus N I upon N I, G I minus N I में एन आई से भाग देंगे तो मिलेगा G I upon N I minus one, G I upon N I minus N I upon N I, N I upon N I बराबर वन। तो लेफ्ट हैंड साइड बराबर हुआ G I upon N I minus one बराबर e to the power alpha plus beta E I, या G I upon N I equal to e to the power alpha plus beta E I plus one, minus one को राइट हैंड साइड में ले गए। अब इसका उल्टा कर दें, यानी G I upon N I का मान दिया है, इसका उल्टा कर दें यानी N I upon G I, ये बराबर होगा one upon e to the power alpha plus beta E I plus one, जिससे हमें एन आई का मान मिलेगा। एन आई बराबर होगा G I upon e to the power alpha plus beta E I plus one. यही फर्मी डिराक वितरण नियम है। मैक्सवेल बोल्ट्जमैन वितरण नियम था एन आई बराबर G I upon e to the power alpha plus beta E I. यहाँ पर फर्मी डिराक वितरण नियम में हर में e to the power alpha plus beta E I के साथ प्लस वन है। बोस आइंस्टीन वितरण नियम में यहाँ e to the power alpha plus beta E I के साथ माइनस वन था। यही इन तीनों सांख्यिकियों के वितरण नियम में अंतर है। बोस आइंस्टीन व फर्मी डिराक सांख्यिकी में अंतर, दोनों ही क्वांटम सांख्यिकी हैं, बोस आइंस्टीन सांख्यिकी और फर्मी डिराक सांख्यिकी। इन दोनों में ये अंतर है। बोस आइंस्टीन सांख्यिकी ये उन कणों के लिए लागू होगी जिनका spin zero one two three four है, यानी जीरो या पूर्णांक है। उदाहरण है फोटोन और फोनोन। ये कण बोसोन कहलाते हैं जो बोस आइंस्टीन सांख्यिकी का पालन करते हैं। इसी तरह से फर्मी डिराक सांख्यिकी उन कणों के लिए लागू होगी जिनका स्पिन एस एक बटे दो, तीन बटे दो, पाँच बटे दो इस तरह से है, यानी एक बटे दो में हम विषम संख्या से गुणा कर रहे हैं, एक तीन पाँच से। तो फर्मी डिराक सांख्यिकी उन कणों के लिए लागू होगी जिनका स्पिन विषम अर्ध पूर्णांक है। उदाहरण है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन आदि। ये कण फर्मियन कहलाते हैं जो फर्मी डिराक सांख्यिकी का पालन करते हैं। दूसरा अंतर है कि एक बोस आइंस्टीन सांख्यिकी में एक कला कोष्ठिका में कणों की संख्या पर कोई प्रतिबंध नहीं है। एक कला कोष्ठिका में कितने भी कण रह सकते हैं, परंतु फर्मी डिराक सांख्यिकी में ये प्रतिबंध है। ये कण पाउली के अपवर्जन नियम का पालन करते हैं, अतः एक कला कोष्ठिका में कणों की अधिकतम संख्या एक हो सकती है।
तो ये इन दोनों सांख्यिकियों में अंतर है, बोस आइंस्टीन सांख्यिकी और फर्मी डिराक सांख्यिकी दोनों ही क्वांटम सांख्यिकी हैं। अब हम तीनों सांख्यिकियों की तुलना करते हैं, मैक्सवेल बोल्ट्जमैन सांख्यिकी, बोस आइंस्टीन सांख्यिकी और फर्मी डिराक सांख्यिकी। मैक्सवेल बोल्ट्जमैन सांख्यिकी उन कणों के लिए लागू होगी जो कण सर्वसम व प्रभेद्य हैं। बोस आइंस्टीन सांख्यिकी में कण सर्वसम व अप्रभेद्य होंगे। इसको सही कर लें, प्रभेद्य नहीं है, यहाँ अभी अप्रभेद्य होगा। तो मैक्सवेल बोल्ट्जमैन सांख्यिकी में तो कण सर्वसम व प्रभेद्य हैं। अगली दोनों सांख्यिकियों में बोस आइंस्टीन सांख्यिकी और फर्मी डिराक सांख्यिकी में कण सर्वसम व अप्रभेद्य हैं। सर्वसम तो तीनों में ही है, सर्वसम मतलब एक समान, परंतु मैक्सवेल बोल्ट्जमैन सांख्यिकी में ये प्रभेद्य हैं, इनमें विभेद किया जा सकता है, जबकि बोस आइंस्टीन और फर्मी डिराक सांख्यिकी में ये कण अप्रभेद्य हैं, इनमें विभेद नहीं किया जा सकता है। यदि कण प्रभेद्य हैं, विभेद किया जा सकता है, तो दो कणों को आपस में बदलने पर नई सूक्ष्म अवस्था प्राप्त होती है। परंतु यदि कण अप्रभेद्य हैं, जैसा कि बोस आइंस्टीन और फर्मी डिराक सांख्यिकी में है, तो इनमें दो कणों को आपस में बदलेंगे तो नई सूक्ष्म अवस्था नहीं प्राप्त होती है। नंबर दो, मैक्सवेल बोल्ट्जमैन सांख्यिकी में जो कण है इनका स्पिन कुछ भी हो सकता है। बोस आइंस्टीन सांख्यिकी में कणों का spin zero one two three four यानी जीरो या पूर्णांक होगा, ऐसे कण बोसोन कहलाते हैं। जबकि फर्मी डिराक सांख्यिकी में स्पिन एस का मान एक बटे दो, तीन बटे दो, पाँच बटे दो होगा, यानी विषम अर्ध पूर्णांक होगा, ऐसे कण फर्मियन कहलाते हैं। मैक्सवेल बोल्ट्जमैन सांख्यिकी का उदाहरण है गैस के अणु। बोस आइंस्टीन सांख्यिकी के लिए उदाहरण है फोटोन और फोनोन, और फर्मी डिराक सांख्यिकी के लिए उदाहरण है इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन। इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन दोनों का स्पिन हाफ हाफ है, ये फर्मियन है, फर्मी डिराक सांख्यिकी का पालन करते हैं। फोटोन फोनोन इनके स्पिन एक और दो हैं, पूर्णांक हैं, इसलिए ये बोसॉन हैं और बोस आइंस्टीन सांख्यिकी का पालन करते हैं।
मैक्सवेल बोल्ट्जमैन सांख्यिकी यह चिरसम्मत सांख्यिकी है। इसमें एक कला कोष्ठिका का न्यूनतम आयतन एच ज़ीरो क्यूब होगा जो स्वैच्छिक है। जितना छोटा हम लेना चाहें ये ले सकते हैं। अतः कला कोष्ठिकाओं की संख्या इच्छानुसार बढ़ाई जा सकती है। H zero cube, H zero जितना छोटा लेंगे कला कोष्ठिका का न्यूनतम आयतन उतना ही छोटा होता चला जाएगा और कला कोष्ठिकाओं की संख्या बढ़ जाएगी। परंतु अगली दोनों सांख्यिकियों में जो क्वांटम सांख्यिकी हैं, बोस आइंस्टीन सांख्यिकी और फर्मी डिराक सांख्यिकी, इन दोनों में ही कला कोष्ठिका का न्यूनतम आयतन एच क्यूब है जो नियत रहता है, एच प्लांक नियतांक है, अतः कला कोष्ठिकाओं की संख्या निश्चित होती है। मैक्सवेल बोल्ट्जमैन सांख्यिकी में एक सूक्ष्म अवस्था में यानी एक ऊर्जा स्तर में कणों की संख्या पर कोई प्रतिबंध नहीं होता है। एक ऊर्जा स्तर में कितने भी कण रह सकते हैं और ऐसा ही बोस आइंस्टीन सांख्यिकी के लिए भी है। एक सूक्ष्म अवस्था में यानी एक ऊर्जा स्तर में कणों की संख्या पर कोई प्रतिबंध नहीं है, परंतु फर्मी डिराक सांख्यिकी में ये प्रतिबंध है। ये कण पाउली के अपवर्जन नियम का पालन करते हैं, अतः एक सूक्ष्म अवस्था में यानी एक ऊर्जा स्तर में कणों की अधिकतम संख्या एक ही हो सकती है। मैक्सवेल बोल्ट्जमैन सांख्यिकी के लिए सर्वाधिक परिसंभाव्य वितरण साम्यावस्था की शर्त है एन आई बराबर G I upon e to the power alpha plus beta E I. Bose Einstein सांख्यिकी के लिए वितरण नियम है एन आई बराबर G I upon e to the power alpha plus beta E I minus one और फर्मी डिराक सांख्यिकी के लिए एन आई बराबर है G I upon e to the power alpha plus beta E I plus one. तीनों से N I upon G I का मान ज्ञात करें। जी आई को राइट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड में ले आएँ तो हमें मिलेगा N I upon G I. तो N I upon G I का मान मैक्सवेल बोल्ट्जमैन सांख्यिकी के लिए बराबर होगा one upon e to the power alpha plus beta E I. इसको एफ ई आई से लिख रहे हैं और इसी को अधिष्ठान सूचक कहते हैं, occupation index. N I upon G I का मान बोस आइंस्टीन सांख्यिकी के लिए होगा one upon e to the power alpha plus beta E I minus one और फर्मी डिराक सांख्यिकी के लिए होगा one upon e to the power alpha plus beta E I plus one. तो ये इन तीनों सांख्यिकियों की तुलना थी।
बोस आइंस्टीन सांख्यिकी तथा फर्मी डिराक सांख्यिकी की मैक्सवेल बोल्ट्जमैन सांख्यिकी के लिए सीमा। ध्यान दें कि मैक्सवेल बोल्ट्जमैन सांख्यिकी में N I upon G I का मान है one upon e to the power alpha plus beta E I. Bose Einstein सांख्यिकी में नीचे हर में e to the power alpha plus beta E I के साथ माइनस वन है और फर्मी डिराक सांख्यिकी में ये प्लस वन है साथ में। यदि N I upon G I का मान बहुत छोटा हो तो राइट हैंड साइड में ये हर का मान बहुत अधिक होगा। हर का मान बहुत अधिक होगा तो ये e to the power alpha plus beta E I का मान एक की तुलना में बहुत ज़्यादा होगा। तो हम यदि एक को नगण्य मान लें इन दोनों ही सांख्यिकियों में, बोस आइंस्टीन और फर्मी डिराक सांख्यिकी में एक को हटा दें तो ये तीनों सांख्यिकी एक जैसी हो जाती हैं। तो ये तब होंगी जब N I upon G I एक से बहुत छोटा हो, N I upon G I much less than one हो या एन आई बहुत छोटा हो जी आई से, तब e to the power alpha plus beta E I यह एक की तुलना में बहुत बड़ा होगा, एक को हम नगण्य मान सकते हैं। इस स्थिति में बोस आइंस्टीन व फर्मी डिराक वितरण नियम में e to the power alpha plus beta E I की तुलना में एक को नगण्य मानने पर ये दोनों वितरण नियम मैक्सवेल बोल्ट्जमैन वितरण नियम के समान हो जाते हैं। तब तीनों ही वितरण नियम इस तरह के हो जाएंगे, N I upon G I बराबर one upon e to the power alpha plus beta E I. अतः जब N I upon G I much less than one हो या N I much less than G I हो, यानी जब प्रति क्वांटम अवस्था कणों की संख्या बहुत कम होती है, तब बोस आइंस्टीन व फर्मी डिराक सांख्यिकी ये दोनों ही मैक्सवेल बोल्ट्जमैन सांख्यिकी के तुल्य हो जाती हैं। उच्च ताप और निम्न ताप पर इस प्रकार की स्थिति बनती है। अतः उच्च ताप और निम्न ताप पर बोस आइंस्टीन व फर्मी डिराक सांख्यिकी अपना महत्व खो देती हैं और मैक्सवेल बोल्ट्जमैन सांख्यिकी के तुल्य हो जाती हैं।